एक्सक्यूजेबल एक्ट के अंदर कौन से आते हैं? mistake of fact के रिगार्डिंग कोई एक्ट है, कोई एक्सीडेंट है या कोई इनकेपेसिटी है, तो इनके अंदर आगे फर्दर कौन कौन से सेक्शन आते हैं वो भी देखेंगे। Hey guys, how are you all. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जनरल एक्सेप्शन को, जो कि चैप्टर 4 में प्रोवाइड की गई है। कहाँ से लेकर कहाँ तक है? section 76 से लेकर के 106 में IPC में प्रोवाइड की गई है। तो अब देखते हैं कि जनरल एक्सेप्शन होती क्या है। जनरली जब कोई एक्ट जो कि एक ऑफेंस है IPC के प्रोविजन के अकॉर्डिंग, जब वो किसी के द्वारा कमिट किया जाता है तो उसको ऑफेंस की कैटेगरी में डाला जाता है। लेकिन यहाँ पर अगर वो ऑफेंस इस चैप्टर में यानी कि चैप्टर 4 में प्रोवाइड किए गए प्रोविजंस की जो कंडीशंस हैं उनको अगर वो फुलफिल करता है तो उसको यहाँ पर वो ऑफेंस है वो नॉन ऑफेंस हो जाता है, उसको ऑफेंस कंसिडर नहीं किया जाता। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर किसी को कोई व्यक्ति अगर हा-, हार्म पहुंचाता है तो उसको हम, अ, ऑफेंस कंसिडर करते हैं। लेकिन वहीं पर अगर जैसे कि, अ, सेक्शन 88 है, जैसे कि डॉक्टर के द्वारा किसी पेशेंट को अगर कोई हार्म पहुंचाया जाता है यानी कि ऑपरेशन वगैरह करते हैं तो वो हार्म ही होता है एक किस्म का, लेकिन वो यहाँ पर ऑफेंस नहीं माना जाता। तो इस तरह से कुछ जो प्रोविजंस हैं जनरल एक्सेप्शन में बताए गए हैं कि कहाँ पर कोई एक्ट है वो ऑफेंस नहीं है। तो चलिए देखते हैं आज की इस वीडियो के अंदर भी कौन-कौन से एक्ट हैं जिनको यहाँ पर ऑफेंस नहीं माना जाता, यानी कि जनरल जो कि एक एक्सेप्शन के तौर पर कंसिडर किए जाते हैं। तो ये जो जनरल एक्सेप्शन है वो कौन से सेक्शन में दी गई है? section 76 से 106, जैसा कि हमने देख लिया। इनको क्या कहते हैं? डिफेंसेस कहते हैं। एक तरह का एक डिफेंस होता है अक्यूज के पास में अपने आप को किसी क्रिमिनल लाइबिलिटी से बचाने के लिए, अगर वो ये कंडीशन फुलफिल कर देता है, इन प्रोविजन के अंडर आता है तो। तो इसमें कौन-कौन से एक्ट किस तरह से जो एक्ट होते हैं उनको डिवाइड किया गया है। यहाँ पर एक्ट हैं जो उनको दो त-, भाग में डिवाइड किया गया है, यानी कि जस्टिफाइएबल एक्ट होते हैं एक, और एक होते हैं एक्सक्यूजेबल एक्ट, यानी कि जिनमें मेंस रिया का जो अभाव होता है, यानी कि लैक, जहाँ पर मेंस रिया एब्सेंट होती है, उन एक्ट को यहाँ पर कंसिडर किया गया है, यानी कि ऐसे एक्ट को यहाँ पर ऑफेंस नहीं माना गया। सबसे पहले हम देखेंगे कि जो एक्सक्यूजेबल एक्ट हैं उनको कहाँ कैसे डिवाइड किया गया, तो वो कौन-कौन से हैं। एक्सक्यूजेबल एक्ट के अंदर कौन से आते हैं? mistake of fact के रिगार्डिंग कोई एक्ट है, कोई एक्सीडेंट है या कोई इनकेपेसिटी है, तो इनके अंदर आगे फर्दर कौन-कौन से सेक्शन आते हैं वो भी देखेंगे। लेकिन उसी से पहले एक बार ये देख लेते हैं कि जस्टिफाइएबल एक्ट कौन से होते हैं। यहाँ पे जस्टिफाइएबल जो एक्ट है उनके अंदर ये जो सात तरह के एक्ट को यहाँ पर कंसिडर किया गया है। पहला कौन सा है? जुडिशियल एक्ट्स होते हैं, जो नेसेसिटी है, कोई कंसेंट के कंसेंट मिलने के बाद में अगर कोई काम एक्ट किया गया है तो वो यहाँ पर जस्टिफाइएबल है। कोई कम्युनिकेशन इन गुड फेथ में यानी कि सेक्शन 93 का है, या कोई कंपल्सन हो गया, किसी को थ्रेट के थ्रू धमकाया गया है, उसको भी यहाँ पर एक जस्टिफाइएबल एक्ट माना गया है। कोई स्लाइट हार्म है, इतनी स्लाइट है कि उसको आ, कोई ऑर्डिनरी सेंस वाला व्यक्ति उसकी कंप्लेन नहीं करता, तो वो भी यहाँ पे एक जस्टिफाइएबल एक्ट है। या प्राइवेट डिफेंस हो गया, अपने बचाव में किया गया कोई भी एक्ट है, उसको यहाँ पर एक जस्टिफाइबल फाइएबल एक्ट माना गया है। तो इनको डिटेल में कंसिडर आगे करेंगे, लेकिन उससे पहले जो एक्सक्यूजेबल एक्ट हमने देखे थे उनको कंसिडर करते हैं। तो अब इनको तीनों जो टॉपिक है इनको अलग अलग देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं mistake of fact क्या होता है। Mistake of fact होता है यानी इसमें चार है क्या कि misconception of fact not law. और जो मिसकंसेप्शन ऑफ फैक्ट है वो कैसी होनी चाहिए, इन गुड फेथ में होनी चाहिए, यानी कि गुड फेथ होनी चाहिए, बैड इंटेंशन के साथ में नहीं होनी चाहिए, और कमांडेड होनी चाहिए by the law. And last क्या है, जस्टिफाइड बाय लॉ होनी चाहिए, यानी कि सेक्शन सेवेंटी नाइन है। तो इसके अंदर देखते हैं मिसकंसेप्शन ऑफ फैक्ट में, जैसे कि सेक्शन जो 76 है उसमें क्या कहा गया है कि कोई भी एक्ट किसी व्यक्ति के द्वारा किया जाता है जो कि बाउंड है बाय mistake of fact, क्या बिलीव करता है अपने आप को बाउंड कि वो लॉ के द्वारा बाउंड है ऐसा करने के लिए। अगर वो ऐसा व्यक्ति कोई एक्ट करता है तो वो यहाँ पर एग्जेम्प्टेड है वह उसका एक्ट। जैसे फॉर एग्जांपल ए एक सोल्जर है जो कि फायर करता है एक मॉब के ऊपर, यहाँ पर जैसे कि भीड़ है, इसने इसके ऊपर फायर किया। फायर कैस क्यों किया? क्योंकि इसको अपने सुपीरियर जो ऑफिसर है, मान लीजिए वो बी है, उसका ऑर्डर मिला है मॉब के ऊपर फायर करने के लिए। तो यहाँ पर जो कि एक कमांड के साथ कंफर्म भी है कमांड ऑफ लॉ के थ्रू, तो यहाँ पर जो ए व्यक्ति है इसने कोई भी ऑफेंस कमिट नहीं किया है, ये व्यक्ति अपने ऑफेंस से एग्जेम्प्टेड है अंडर सेक्शन सेवेंटी सिक्स में। तो ये था एक mistake of fact या मिसकंसेप्शन ऑफ द फैक्ट कहें। उसी के साथ में अगर वो जब जब वो व्यक्ति ऐसा काम करता है मिसकंसेप्शन ऑफ फैक्ट के अंदर, तो उसके साथ में उसकी गुड फेथ होना चाहिए, यानी कि उसका अच्छी नीयत के साथ उसे करना चाहिए। और वो क्या है, बिलीव क्या करता है अपने आप को कि वो बाउंड है by the law to do so, यानी कि उसको कमांड मिली हुई है लॉ के द्वारा ऐसा कुछ करने के लिए। और जो सेक्शन 79 है उसमें क्या कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति, यानी कि एक एक्ट है उसके द्वारा किया गया है जो कि जस्टिफाइड है और बाय mistake of fact अपने आप को बिलीव करता है कि वो जस्टिफाइड है बाय द लॉ, तो उसके द्वारा अगर कोई ऐसा एक्ट किया जाता है तो वो ऑफेंस की कैटेगरी में नहीं आता।
तो ये था mistake of fact के रिगार्डिंग प्रोविज़न, जिसमें दो सेक्शन आते हैं, section 76 एंड section 79। और हाँ, अगर आप इनके रिगार्डिंग एमसीक्यू की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो उसकी एक अलग वीडियो बनाई गई है, जो कि चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के या यहीं वीडियो के ऊपर आई बटन या डिस्क्रिप्शन में आपको वो वीडियो मिल जाएगी, वहाँ से आप देख सकते हो। अब इसके बाद में आता है इनकैपेसिटी। इसके साथ में आप अपना बेर एक्ट भी खोल लीजिए, ताकि इसकी जो बेर लैंग्वेज है उसके साथ साथ अगर कंसेप्चुअल क्लियरिटी जो होती है वो अच्छे से समझ में आ जाएगी आपको। तो यहाँ पे इनकैपेसिटी के अंदर तीन चीज़ें आती है, एक इन्फेनेसी, एक सात से बारह साल का जो बच्चा है उसकी अंडरस्टैंडिंग के बेस पे डिसाइड किया गया है, और एक इंसैनिटी आता है सेक्शन 84 के अंदर। तो जो सेक्शन 82 के अंदर जो बात की गई है उसमें क्या गया है कि एक जो चाइल्ड है जो कि सेवन ईयर की जो एज है उससे बिलो है, उसके द्वारा कोई भी एक्ट किया गया है उसको ऑफेंस नहीं माना जाता, यानी कि उसके द्वारा कोई भी ऑफेंस किया गया है तो उसे ऑफेंस नहीं माना जाता। वहीं पर अगर हम बात करें सेक्शन 83 की, यानी कि उसमें क्या कहा गया है, यहाँ पर सात से बारह साल के बच्चे की बात की गई, यानी कि above the seven year and below under the twelve year की बात है, जहाँ पर उसकी इमेच्योर, अ, जो अंडरस्टैंडिंग है उसकी बात है, यानी कि एक कंडीशन, कंडीशन है एक तरह की। इसके अंदर जब बच्चा सात साल से ऊपर होता है और बारह साल से नीचे होता है तो उस केस के अंदर अगर वो एक सुफिशिएंट मेच्योरिटी अटेंड नहीं करता किस चीज़ के बारे में, अंडरस्टैंडिंग के लिए, या फिर किसी भी अपने जो उसके द्वारा एक्ट किया जा रहा है उसको क्या करने के लिए, जज करने के लिए, अगर उसके पास एक सफिशिएंट मेच्योरिटी नहीं है तो उस केस में भी उसके द्वारा अगर कोई एक्ट किया जाता है या कोई ऑफेंस किया जाता है तो वो ऑफेंस नहीं माना जाएगा। उसके बाद में आता है इंसैनिटी सेक्शन 84 में, उसमें क्या कहा गया है, act of a unsound mind person, unsound mind जो पर्सन है उसके एक्ट के बारे में कहा गया है सेक्शन 84 में कि कोई भी एक ऑफेंस जो कि एक व्यक्ति के द्वारा किया गया है, जो उस एक्ट के करने के दौरान at the time of doing it किसी भी रीज़न से, रीज़न कौन सा है, अनसाउंड माइंड ऑफ नेस क्या है, वो इनकेपेबल और knowing of the nature of the act, उस एक्ट के नेचर को जानने में इनकेपेबल है। तीन चीज़ें यहाँ पे, नेचर एक्ट का। दूसरा क्या है कि that he is doing wrong, जो कुछ भी कर रहा है वो या तो रॉन्ग है, और थर्ड क्या है, या फिर वो कॉन्ट्रेरी है टू द लॉ, या फिर वो जो चीज़ कर रहा है वो कॉन्ट्रेरी टू द लॉ है। यानी कि इन तीनों चीज़ों की जो नेचर है उसको अंडरस्टैंड करने में वो इनकेपेबल है। तो इस तरह का जो भी बच्चा सात से बारह साल के बीच की एज का है तो उसे यहाँ पर एग्जेम्प्ट किया गया है। और ये जो रूल है इसको हम एम सी नॉटन रूल भी कहा जाता है, यानी कि ये एम सी नॉटन का जो केस है उसके से यहाँ पर ये इंट्रोड्यूस किया गया है। इसमें यहाँ पर दो रूल आते हैं, वाइल्ड बीस्ट टेस्ट और इंसेन डिल्यूजन टेस्ट। राइटिंग थोड़ी सी ख़राब है, कृपया कॉम्प्रोमाइज़ करें। तो यहाँ पर ये दो टेस्ट हैं वो इसके अंदर इंसैनिटी के जो सेक्शन 84 है इसमें आते हैं। आई होप कि कंसेप्ट है जो आपको अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। अगर कोई डाउट रहे तो वो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। ये था मैटर इंसैनिटी के बारे में। आई होप कि आपको इनकैपेसिटी के अंदर ये तो तीनों पॉइंट हमने डिस्कस किए हैं वो समझ में आ गए होंगे। तो चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट को डिस्कस करते हैं। कौन सा है नेक्स्ट पॉइंट? नेक्स्ट आता है एक्सीडेंट। यहाँ पर जो एक्सीडेंट है जो कि इन डूइंग लॉफुल एक्ट, यानी कि एक लॉफुल एक्ट करने के दौरान हुआ है, उससे एग्जम्प्ट किया गया है एज ए ऑफेंस के तौर पर, यानी कि वो ऑफेंस नहीं माना जाएगा जो कि डन हुआ है बाय एक्सीडेंट या मिसफॉर्चून के थ्रू, जिसमें कोई भी क्रिमिनल इंटेंशन नहीं है, यानी कि क्रिमिनल इंटेंशन मेंसरिया यहाँ पर एब्सेंट है या फिर नॉलेज भी नहीं है कि वो जो भी चीज़ कर रहा है वो एक्सीडेंटली हुआ है। और वो एक्ट कैसा होना चाहिए? वो एक्ट होना चाहिए लॉफुल एक्ट, और कैसे? In lawful manner and by lawful means, यानी कि तीन चीज़ें हैं यहाँ पे, लॉफुल एक्ट होना चाहिए और लॉफुल मैनर में होना चाहिए और लॉफुल मीन्स के थ्रू होना चाहिए, and with the proper care and caution. ये भी यहाँ पर प्रूव्ड करनी पड़ेगी क्योंकि उस जो एक्ट करने के दौरान उसने पूरी प्रॉपर केयर या कॉशंस ली थी, उसके बावजूद भी वो एक्ट है या एक्सीडेंट है या वो मिसफॉर्चून हो गई थी, तो उस केस में वो यहाँ पर अंडर सेक्शन 80 में एग्जाम्प्टेड है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या है। नेक्स्ट जस्टिफाइएबल एक्ट है, ये हमने एक्ट डिस्कस कर लिए हैं, अभी इसको डिटेल में देखते हैं। सबसे पहला आता है जुडिशियल एक्ट कौन से हैं। जुडिशियल एक्ट में यहाँ पर दो सेक्शन ऐड किए गए हैं, section 77 एंड 78। 77 क्या कहता है कि एक्ट ऑफ जज व्हेन एक्टिंग जुडिशली, यानी कि कोई भी ऑफेंस नहीं है जो कि एक जज के द्वारा किया जाता है जब वो जुडिशली एक्ट कर रहा है, अपनी एक्सरसाइज कर रहा है, पावर का पावर एक्सरसाइज कर रहा है जुडिशली गुड फेथ के अंदर, और बिलीव किया उसको कि वो उसको लॉ के द्वारा दी गई है, तो उस केस में उसके द्वारा कुछ भी किया गया है वो ऑफेंस नहीं माना जाएगा। और उसी के साथ में जो सेक्शन 78 है उसमें क्या किया गया, कोई भी एक्ट है जो कि डन किया गया है in pursuant to the judgement और ऑर्डर ऑफ द कोर्ट, यानी कि जज ने कोई ऑर्डर दिया है उसके परसुएंट में यानी कि उसके अनुसरण करने में कोई भी एक्ट किया गया है तो उसे यहाँ पर ऑफेंस नहीं माना गया। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक हैंगमैन कोर्ट के ऑर्डर से किसी प्रिजनर को फांसी देता है तो यहाँ पर जो हैंगमैन है वो कोई भी ऑफेंस के लिए लाइबल नहीं माना जाएगा, वो यहाँ पर क्रिमिनल लाइबिलिटी से एग्जाम्प्टेड है, तो वो सेक्शन 78 के अंदर एग्जाम्प्टेड है। तो उसके बाद में आते हैं नेसेसिटी के प्रोविजन। नेसेसिटी क्या है, यानी कि सेक्शन 81 क्या कहता है नेसेसिटी के बारे में। एक तो क्या है यहाँ पर एक एक्ट है जो कि लाइकली टू कॉज हार्म, परंतु वो क्या है बिना किसी इंटेंशन के किसी को हार्म पहुंचाने की, यानी कि उसकी इंटेंशन नहीं है यहाँ पे, और किस लिए है वो है to prevent the other harm, यानी कि दूसरे हार्म को बचाने के लिए कोई हार्म करने वाला कोई ऐसा एक्ट है बिना किसी इंटेंशन के भी उसको हार्म करना है तो उसको यहाँ पर ऑफेंस नहीं माना गया। उसके अंदर गुड फेथ होना भी ज़रूरी है। तो ये किस लिए होता है, प्रिवेंट करने के लिए या फिर कोई अवॉइड करने के लिए अदर हार्म को, इसलिए ये एक्ट किया जाता है। यानी अब हमारा नेक्स्ट जस्टिफाइबल एक्ट आता है वो है कंसेंट, यानी कि कुछ एक एक्ट करने के लिए यानी कि छोटा मोटा हार्म पहुंचाने के लिए यहाँ पे किसी के द्वारा अगर कंसेंट दी जाती है तो वो यहाँ पर ऑफेंस नहीं माना जाता। तो उसके रिगार्डिंग जो प्रोविज़न है वो कौन से सेक्शन में है, वो है section 87, 88, 89 एंड 92। तो चलिए देखते हैं क्या कहता है यहाँ पे कंसेंट के बारे में कि फर्स्ट क्या कहता है कि not known और intended to cause hurt and done with consent, यानी कि यहाँ पे वो इंटेंशन नहीं है वहाँ पे किसी भी तरह का हार्ट पहुँचाने की, तो उस केस में यहाँ पे उसे हम ऑफेंस नहीं मानेंगे। लेकिन यहाँ पे एक कंडीशन क्या है कि वो जो कंसेंट है वो क्या होनी चाहिए, 18 प्लस एज के किसी भी पर्सन के द्वारा दी जानी चाहिए, तभी वो वैलिड कंसेंट मानी जाएगी। वहीं पर जैसे इस फॉर एग्जांपल ये जो स्पोर्ट्स के केसेस के अंदर जब हम खेलते हैं तो उस टाइम कभी-कभी चोट लग जाती है, तो वो चोटें जो लगती हैं वो इसी सेक्शन के थ्रू कवर की जाती है, यानी कि सेक्शन 87 के थ्रू। यानी कि उस केस के अंदर जब बाय मिस्टेक अगर कोई चोट लगती है फाउल ना खेलने के दौरान भी, तो उसे यहाँ पर ऑफेंस नहीं माना जाएगा। नेक्स्ट आता है कि डन, कोई भी एक्ट है डन, वो क्या किया गया with the consent to give benefit but lead to harm, यानी कि डॉक्टर, डॉक्टर लोग क्या करते हैं, कोई भी ऑपरेशन करते हैं, कोई भी अदर ऑपरेशनल के अंदर जितने भी चीर फाड़ है या जो भी पट्टियाँ वगैरह करते हैं उसमें हार्ट ज़रूर होता है कुछ ना कुछ, तो उस सिचुएशन में हम डॉक्टर को वो ऑपरेशन करने के लिए कंसेंट देते हैं और वो हमारे बेनिफिट के लिए होता है, इसलिए इसको यहाँ पर ऑफेंस की कैटेगरी में कवर नहीं किया जाता। और डॉक्टर यहाँ पर 88 सेक्शन के अंदर टोटली एग्जेम्प्टेड है फॉर एनी ऑफेंस के रिगार्डिंग, यानी कि वो अपना जो कोई भी एक्ट करते हैं जैसे कि ऑपरेशन वगैरह हो गया, तो वो यहाँ पर ऑफेंस नहीं माने जाते। ये सेक्शन 88 कवर करता है। उसके बाद में आता है act performed to do benefit need not always required consent, यानी कि कभी-कभी जो कुछ इस तरह से कंडीशन हो जाती है कि जो व्यक्ति है उसके द्वारा कंसेंट नहीं दी जा सकती, तो उस सिचुएशन में वहाँ पर अगर कोई व्यक्ति उसके बेनिफिट के लिए अगर कोई एक्ट करता है तो उस सिचुएशन में यहाँ पर उस चीज़ को ऑफेंस नहीं माना जाएगा, वो ऑफेंस नहीं होगा। जैसे कि सेविंग करना है किसी को टाइगर से, जैसे कि किसी को किसी को टाइगर ने पकड़ लिया है और वहाँ पर ए फायर करता है टाइगर पे, लेकिन वहाँ पर संभावना क्या है कि वो जेड को भी लग सकती है जिसको टाइगर ने पकड़ रखा है। तो यहाँ पर जो इंटेंशन है वहाँ पर जेड को किल करने की नहीं है, जबकि टाइगर को किल करने की है। तो इस सिचुएशन में अगर जेड को भी अगर कोई हार्ट हो जाता है तो यहाँ पर वो व्यक्ति जो ए है वो उस हार्म के लिए यानी कि उस ऑफेंस के लिए लाइबल नहीं होगा। तो ये था यहाँ पर उसके बेनिफिट के लिए जो किया गया काम है वो। तो उसके बाद का नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं क्या चीज़ है कि कहाँ पर जो कंसेंट है वो नहीं मानी जाएगी। तो वो देखते हैं यहाँ पर सेक्शन 90 में दिया गया है किन किन केसेस में है जो कंसेंट नहीं मानी जाती। फर्स्ट होता है misconception of the fact, section 19। तो यहाँ पर कहा गया है कि कंसेंट है वो कंसेंट नहीं मानी जाएगी अगर वो किसी के द्वारा फियर ऑफ इंजरी के अंदर दी गई है, या फिर कोई मिसकंसेप्शन ऑफ फैक्ट है, या फिर क्या है कि बिलीव किया दिलाया गया उसे कि ये फैक्ट इस तरह से जबकि वो उस तरह से नहीं होते, तो उस सिचुएशन में अगर उसके द्वारा कोई कंसेंट दी जाती है तो वो कंसेंट यहाँ पे कंसेंट नहीं मानी जाती। सेम यहीं पे माइनर है, 18 प्लस नहीं है, तो उसकी कंसेंट भी जेन्युइन सी बात है, वो नहीं मानी जाएगी। कोई इंसेन है, अनसाउंड माइंड पर्सन है, उसकी कंसेंट भी यहाँ पे कंसिडर नहीं की जाती। तो ये सेक्शन 19 में तीन तरह की कंडीशन है जहाँ पे जो है कंसेंट है वैलिड नहीं होती। तो यहाँ पर इंटॉक्सिकेटेड पर्सन की कंसेंट भी है वो वैलिड नहीं मानी जाती, क्योंकि अगर किसी भी व्यक्ति को आप इंटॉक्सिकेट करते हैं बिना उसकी नॉलेज के या उसकी विल के अगेंस्ट उसको इंटॉक्सिकेट किया जाता है और उसके बाद उससे कंसेंट ली जाती है उसके हार्म के लिए, तो वो कंसेंट यहाँ पर कंसेंट कंसिडर नहीं की जाती। नेक्स्ट आती है अंडर थ्रेट, यानी कि 94 सेक्शन में क्या प्रोविजन दिए गए हैं रिगार्डिंग दिस। 94 क्या कहता है कि अंडर थ्रेट में जो अगर कंसेंट दी जाती है किसी भी व्यक्ति को इंस्टेंट हार्म करने की, मतलब इंस्टेंट डेथ का अगर फियर दिया जा रहा है, उसको धमकी दी जा रही है, उसके बाद उसकी कंसेंट ली जाती है, तो यहाँ पर भी उस केस में उसकी कंसेंट वैलिड नहीं मानी जाएगी। और act itself if illegal 91, 91 क्या कहता है कि यहाँ पर कोई व्यक्ति है वो कंसेंट देता है किसी ऐसे एक्ट को करने के लिए जो कि इलीगल है, इंडिपेंडेंटली क्या है, इलीगल है, तो उस सिचुएशन में भी यहाँ पर कंसेंट मैटर नहीं करती, whether it is willingly given by any person और forcibly taken by any person, यहाँ पर कोई मैटर नहीं करती, क्योंकि वो एक्ट ही इंडिपेंडेंटली क्या है, इलीगल एक्ट है। नेक्स्ट क्या आता है, कम्युनिकेशन इन गुड फेथ। तो यहाँ पे सेक्शन 93 क्या कहता है कि कम्युनिकेशन मेड की गई है किसी भी गुड फेथ के अंदर, तो वो वहाँ पर ऑफेंस नहीं मानी जाएगी अगर उसकी वजह से कोई भी हार्म उस पर्सन को पहुँचता है, तो यहाँ पर वो व्यक्ति किसी भी ऑफेंस के लिए लाइबल नहीं होगा। फॉर एग्जांपल अगर एक सर्जन है यानी कि डॉक्टर है, different from act in good faith से थोड़ा अलग है ये, तो यहाँ पे सर्जन क्या है कि कम्युनिकेट करता है पेशेंट को अपनी ओपिनियन की, वो अब लाइव नहीं रह पाएगा, सर्वाइव नहीं कर पाएगा, तो यहाँ पे पेशेंट है वो जो कम्युनिकेशन है सुनने के बाद शौक में मर जाता है। तो यहाँ पर ए ने कोई भी ऑफेंस कमिट नहीं किया गया, क्योंकि वो जानता था कि ये जो कम्युनिकेशन है वो पेशेंट की डेथ कॉज कर सकती है, शायद कर सकती है, डेफिनेट नहीं था लेकिन माइट कर सकती है, लेकिन वो बतानी भी तो ज़रूरी थी उसके गुड फेथ के लिए, तो इसलिए गुड फेथ में जो कम्युनिकेशन की गई है अंडर सेक्शन 93 वो यहाँ पर ऑफेंस से नहीं मानी गई है। नेक्स्ट आता है कंपल्सन 94। वंस अगेन एक बार फिर से देखते हैं कि 94 की अंदर जो कंडीशन है वो किस तरह से लागू होती है। यहाँ पे क्या कहा गया है, except the act of murder and against the state. यहाँ पर कोई भी एक्ट किसी के द्वारा अगर करवाया जाता है विद द फियर या थ्रेट ऑफ इंस्टेंट डेथ के, यानी कि उसको मारने की धमकी दी गई है और उससे कोई भी एक्ट करवाया जाता है तो वो ऑफेंस नहीं होता। लेकिन यहाँ पे except the act of murder and against the state जो कि पुनिशेबल है विद द डेथ, यानी कि दो ये जो एक्ट हैं उनको छोड़ करके अगर कोई भी एक्ट किसी भी व्यक्ति को उसको मारने की धमकी दे करके करवाया जा रहा है तो वो यहाँ पर ऑफेंस नहीं माना जाएगा, except that murder and state of again offence against the state जो कि पुनिशेबल है with the death. I think ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है स्लाइट हार्म ट्रिफल्स, यानी कि सेक्शन 95 क्या कहता है कि अगर कोई डेलिबरेटली भी जानबूझकर भी अगर किसी को कोई हार्म पहुंचा देता है तो भी वो ऑफेंस नहीं होगा। वो ऑफेंस कब नहीं होगा? वो ऑफेंस तब नहीं होगा जब वहाँ पर इतना स्लाइट है वो हार्म कि अगर ऑर्डिनरी सेंस वाला पर्सन और टेम्पर के साथ में उस हार्म का कंप्लेन ही नहीं करता, मतलब बहुत ही ज़्यादा स्लाइट हार्म है वो यहाँ पर कंसिडर नहीं किया जाएगा एज ए ऑफेंस। ये हमारा सेक्शन 95 कहता है। अब इसके बाद में आता है राइट ऑफ प्राइवेट डिफेंस, जो कि हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये वीडियो जो है लेंथी हो गई है, इस वजह से इसमें हम डिस्कस नहीं करेंगे ताकि बोरिंग भी ना हो ये वीडियो। तो अपनी नेक्स्ट वीडियो में हम प्राइवेट डिफेंस को डिटेल में डिस्कस करेंगे, किस तरह से हम प्राइवेट डिफेंस ले सकते हैं, कितना प्राइवेट डिफेंस एक, अ, इन प्रोविज़न के अंदर वैलिड है, किस, किन सिचुएशन के अंदर हम किसी की डेथ कॉज कर सकते हैं अपने प्राइवेट डिफेंस में, किन सिचुएशन के अंदर हम ओनली हार्म पहुंचा सकते हैं, या फिर प्राइवेट डिफेंस के लिए कितना हार्म यहाँ पर नेसेसरी है। तो ये सारी चीज़ें हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो नेक्स्ट वीडियो देखना मत भूलिएगा। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही और वीडियो हैं जब भी आए तो आपको मिले, और उसके लिए आपको नोटिफिकेशन बेल दबाना पड़ेगा। और thanks for watching, keep learning.